और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किसी आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र होता है। The electric field inside a charged hollow sphere is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? वन, शून्य, अनंत या ऋणात्मक। तो अगर दोस्तों गोले के अगर अंदर कहेगा विद्युत क्षेत्र तो यह शून्य होता है, याद रखेगा। यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक बोल्ट से आवेशित वन माइक्रोफैराड धारता वाले संधारित्र पर कुल आवेश होगा। तो देखिए दोस्तों, वोल्ट किसका मात्रक होता है? विभव का। धारिता का मात्रक क्या होता है? फेराड। फेराड होता है धारिता का मात्रक। तो ये सभी जो है अपने अपने मान में दर्शाया गया है। तो यहाँ पे कुल आवेश पूछा गया है, तो ये तो कूलम में होगा ही, लेकिन देखिए कुल आवेश जब कहेगा तो Q बराबर क्या होता है? तो सी भी होता है। Q बराबर क्या होता है? तो सी भी। सी बी, सी का मान दिया गया वन माइक्रोफैराड, वन माइक्रो सिर्फ लिखेंगे क्योंकि धार इसका मानवा को हटा देंगे। और यहाँ पे भी का मान कितना है? तो वन वोल्ट, तो सिर्फ वन ही लिखेंगे। तो ये क्या होता है? वन माइक्रो कूलम हो जाएगा, क्योंकि आवेश का जो मात्रक होता है वह कूलम में मापते हैं। तो यह ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि the motion of electron inside a current carrying conductor is. तो यहाँ पे बताना है कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है समरूप, त्वरित, अपसरित या अमंदित। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति जो होती है वह अपसरित होती है, यानी कि इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। आप सभी जो है आंसर टाइप करते चलेगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी कितनी धाकड़ तरीके से हुई है। और यहाँ पे किलो वाट घंटा मात्रक होता है, ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह आंसर अब तक आ जाना चाहिए कि किलो वाट घंटा किसका मात्रक होता है। तो देखिए दोस्तों, किलोवाट घंटा जो का है तो ये होता है विद्युत ऊर्जा का मात्रक होता है किलोवाट घंटा, जो कि सबसे बड़ा मात्रक होता है। वैसे इस, इसको हम लोग किसे मापते हैं तो जूल में भी इसको मापते हैं ऊर्जा को, याद रखिएगा। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है तो वह एम्पियर होता है विद्युत धारा का मात्रक। शक्ति का क्या होता है तो वॉट होता है, याद रखिएगा। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि बल आघूर्ण का मात्रक क्या होता है। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि टॉर्क्यू का मात्रक क्या होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन ये है। और यहाँ पे प्रश्न है कि लेंस का नियम किस संरक्षा सिद्धांत से संबंधित है। तो यहाँ पे है कि Lenz law is associated with the principle of conservation of. तो यहाँ पे लेंस का नियम किस संरक्षण सिद्धांत से संबंधित है? आवेश के, द्रव्यमान के, ऊर्जा के या डी है संवेग के। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट आप प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि the permittivity of free spaces यानी कि मुक्त आकाश का परावैद्युतता का मान कितना होता है। तो वैसे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो, जो भी दोस्तों सी के साथ गए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। और इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश रहता है प्लस माइनस एक दशमलव छः गुने दस के पार माइनस उन्नीस कूलम हो जाएगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन के लिए माइनस आवेश और प्रोटॉन रहेगा तो वह प्लस आवेश के साथ जाता है, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है एक कूलम कितने फराडे के बराबर होता है, जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि एक कूलम कितने फराडे के बराबर होता है। सॉरी ये उल्टा क्वेश्चन पूछ दिए कि एक फराडे कितने कूलम के बराबर होता है, एक फराडे कितने कूलम के बराबर होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि एक फराडे कितने कूलम के बराबर होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि 50 माइक्रोफराड धारता वाला एक संधारित्र 5 वोल्ट विभव तक आवेशित किया जाए, संधारित्र की ऊर्जा क्या होगी। तो देखिए दोस्तों संधारित्र की अगर ऊर्जा कहेगा तो ये देखिए यू बराबर होता है वन बटा two C V square, one बटा टू सी वी स्क्वायर। तो ये देखिए एक बटा टू रखेंगे और सी, सी का मान कितना गया है पचास, और माइक्रो के लिए दस के पावर माइनस सिक्स से लिखेंगे, यहाँ पे माइनस सिक्स और यहाँ पे वी स्क्वायर, वी स्क्वायर तो दस गुने दस लिखेंगे तो दस के पार हम लोग दो लिख सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पे पच्चीस चौका सौ, सॉरी पच्चीस दूनी पचास, यहाँ पे दो गुने दस के पावर माइनस चार हो जाएगा, ठीक दस के पावर माइनस चार क्योंकि ये घट जाएगा। तो यहाँ पे ये तो पच्चीस टाइम से कटे कटेगा और यहाँ पे है तो ये हो जाएगा कितना, तो ये एक दशमलव इधर आएगा तो दो दशमलव पाँच गुने दस के पावर माइनस तीन हो जाएगा। और यहाँ पे संधारित्र की ऊर्जा, ऊर्जा के लिए क्या होगा तो जूल यहाँ पे बैठा देंगे। तो देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो वह ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि वांडी ग्राफ जनरेटर एक मशीन है जिसके द्वारा उत्पन्न होता है उच्च धारा, उच्च वोल्टता, उच्च धारा एवं उच्च वोल्टता दोनों और केवल अल्प धारा। तो यहाँ पे बताने कि वांडी ग्राफ जनरेटर एक मशीन है जिससे द्वारा उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह उच्च वोल्टता उत्पन्न करता है, यानी कि ऑप्शन जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक तार में एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, यदि इलेक्ट्रॉन का आवेश एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम है तो तार में किसी काट के काट से प्रति सेकेंड प्रवाहित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी। तो इलेक्ट्रॉनिक की संख्या यानी कि ज्ञात करने के लिए क्या होता है, एक बटा ये कितना दिया गया है, एक दशमलव छः गुने दस के पावर माइनस उन्नीस से जब भाग देते हैं तो ये आता है छः दशमलव दो पाँच गुने दस के पावर अठारह होता है, क्योंकि ये जो उन्नीस से ऊपर जाएगा तो प्लस में, और ये जब दशमलव हटेगा तो यहाँ पे जीरो, एक और जीरो बढ़ेगा तो ये हो जाएगा छः दशमलव दो पाँच गुने दस के पावर अठारह, यानी कि ऑप्शन जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि डायनेमो के कार्य सिद्धांत आधारित होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि डायनेमो के कार्य सिद्धांत आधारित रहता है। The working of principle of dynamo depend upon. तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है, चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है वह सही आंसर हो जाएगा। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं यानी कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि चौंसठ समरूप बूंदे जिन्हें प्रत्येक की धारता पाँच माइक्रोफैराड है और मिलकर एक बारह बूंद बनाती है, तो बड़े बूंद की धारता क्या होगी। तो देखिए दोस्तों, बड़े की बूंद की धारता बराबर क्या होती है, सी के पावर वन बटा तीन गुना छोटे बूंद की धारता। तो यहाँ पे छोटे लिखेंगे, छोटे बूंद की धारता। तो यहाँ पे देखिए सी का मान दिया गया है चौंसठ, तो चौंसठ को हम लोग चार के पावर तीन लिख सकते हैं, तो तीन और गुने एक बटा तीन और गुने छोटे बूंद की धारता क्या है पाँच, तो यहाँ पे तीन से तीन खत्म, तो चार, चार गुने और पाँच लिखेंगे तो पाँचों का बीस, बीस माइक्रोफैराड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बड़े बूंद की धारता बराबर होता है सी के पावर वन बटा तीन गुना छोटे बूंद की धारता, तो चार के पावर तीन लिखेंगे तो ये तो चौंसठ होता है, तो तीन से तीन खत्म और पाँच, पाँच गुने चार लिखेंगे तो पाँचों का बीस माइक्रोफैराड इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी जो है इस प्रश्न को आपसे गलती नहीं करेंगे दोस्तों। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि when light enters from one medium to another the quantity which remains contents is. तो यहाँ पे एक प्रकाश सॉरी प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करने पर अचल रहता है, आवृत्ति, वेग, तरंग लंबाई, आयाम। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह आवृत्ति हो जाएगा, यानी फ्रीक्वेंसी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि पाँच ओम प्रतिरोध के एक तार जिसका विभवांतर साठ वोल्ट है तो बीस मिनट तक प्रवाहित होती है तो उत्पन्न ऊष्मा क्या होगी। तो यू बराबर क्या होता है, सॉरी यहाँ पे ऊष्मा यानी कि एच, एच बराबर कहता है I square R T, I square R T पर जब बनाएंगे तो ये प्रश्न उत्तर जो है वह आसानी से आ जाएगा दोस्तों। इसमें ये भी नियम लगेगा V बराबर I R, यानी कि ओम का नियम भी इसमें लगेगा। तो यहाँ पे आई के मान हम लोग के भी दिया गया है सात, तो यहाँ पे देखिए आई बराबर क्या होता है भी अपन आर यहाँ पे हो जाएगा। तो ये इसी पर बनेगा क्योंकि यहाँ पे जो पाँच है ये आर के नीचे आ जाएगा और भी के ऊपर ये सेवन बढ़ जाएगा। इस पर आपको बैठाएंगे तो आपको याद आ जाएगा, यानी कि एच बराबर क्या होता है यानी कि V square upon R square.
into R square है, आर स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर है, आई के जगह पर आर स्क्वायर है, लेकिन ये यहाँ पे अगर आर रहेगा तो ये तो कट जाएगा एक, एक स्क्वायर से, तो आर और गुने टी पर बना, बनाएंगे तो आपको आंसर आ जाएगा दोस्तों, बिल्कुल ही अट्ठाईस सौ कैलोरी आता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, ठीक। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रतिघात का मात्रक होता है महो, ओम, एम्पियर और फैराड। तो यहाँ पे देखिए जब भी दोस्त अगर प्रतिघात कहेगा तो देखिए प्रतिघात का जो मात्रक होता है वह ओम होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। फैराड किसका होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि फैराड किसका मात्रक होता है। एम्पियर जो होता है वह विद्युत धारा का मात्रक होता है, ये एम्पियर याद रखिएगा, धारा का मात्रक एम्पियर होता है। और फैराड किसका मात्रक होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि यौगिक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर इसकी आवर्धन क्षमता क्या होगी, घटती है, बढ़ती है, शून्य हो जाती है, नहीं बदलती है। तो यहाँ पे देखिए यौगिक सूक्ष्मदर्शी की लंबाई बढ़ाने पर इसकी आवर्धन यानी कि एम पर क्या प्रभाव पड़ेगी आवर्धन क्षमता पर, तो ये जो होता है ये घटती जाती है, यानी कि इंक्रीज करने लगती है, यानी कि सॉरी डिक्रीज करने लगती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक प्रिज्म से गुजरती प्रकाश के किरण के लिए आपतन कोण I one और तथा निर्गत कोण आई टू है, तो किरण में न्यूनतम विचलन की स्थिति क्या होगी। तो न्यूनतम विचलन की स्थिति क्या होगी, तो ये तो बराबर होती है, यानी कि आई बराबर होती है आई टू, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि दशमिक संख्या 25 को द्विआधारी में लिखने का उत्तम होगा, तो हम लोग चलिए हल करके देख लेते हैं, आपको पूर्णतः समझ में भी आ जाएगा। मान लीजिए यहाँ पे 25 है तो हमेशा हम लोग 2 से भाग देते हैं और शेषफल आता है तो वन और शेषफल नहीं रहता है तो जीरो लिखते हैं। तो 2 से कटाएंगे तो बारह दो चौबीस बारह और यहाँ पे शेषफल वन, दो से कटाएंगे पूर्णतः कट गया तो जीरो और यहाँ पे छः और फिर से दो तो पूर्णतः कट गया तो जीरो, यहाँ पे तीन और फिर दो से कटाएंगे तो वन वन, यानी कि नीचे से ऊपर लेके जाएंगे तो one one zero zero one, तो बेस में टू। तो देखेंगे किस ऑप्शन में है one one zero zero one और बेस में टू, ये तो ऑप्शन नंबर बी में ही दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि यदि एक गोले पर आवेश 10 माइक्रोकूलम हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स क्या होगी। तो हम लोग जब न्यूमेरिकल क्लास किए थे तो इसमें हम लोग इसका हल देखे थे। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है, which series falls in, in In visible region of hydrogen spectrum. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह यानी कि दृश्य भाग में यहाँ पे पूछा गया है। तो देखिए दृश्य भाग में क्या होता है, तो ये बामर श्रेणियाँ पड़ती है। पराबैंगनी भाग में क्या होता है, तो ये लाइमन श्रेणी पड़ती है। और रक्त में क्या होती है, पाचन और ब्रैकेट पड़ती है और रक्त श्रेणी में। तो यहाँ पे इस इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश के किरण के तीखे कोर पर मुड़ने की घटना क्या कहलाती है। ये प्रश्नोत्तर जो है हर साल लगभग पूछ लिए जाते हैं कि प्रकाश के किरण के तीखे कोर पर मुड़ने की घटना को क्या कहते हैं, विवर्तन, ध्रुवण, अपवर्तन या व्यतिकरण। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो ए, ए है, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या होता है, एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या होता है, किसके द्वारा होता है, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि नीचे दिए गए ए तथा बी के समतुल्य धारता ज्ञात करें। तो सबसे पहले हम लोग इसको ज्ञात करेंगे, उसके बाद हम लोग इसको ज्ञात करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो दोनों है ये किस क्रम में है, तो ये है समानांतर समानांतर क्रम है। तो समानांतर क्रम में क्या होता है, इसको दोनों को जोड़ देते हैं तो दो और तीन जोड़ेंगे तो पाँच आएगा। और फिर फिर ये जब बना तो ये तो इस प्रकार से बन गया, तो यहाँ पे पाँच माइक्रोफराड और यहाँ पे चार, तो ये दोनों किस क्रम में है, तो ये है श्रेणी क्रम है। तो श्रेणी क्रम के लिए क्या सूत्र होता है, सी वन बाई सी बराबर होता है one upon C one plus one upon C two. यहाँ पर वन अपन पाँच प्लस वन अपन अगर चार करेंगे तो ये तो पाँचों का बीस यानी कि बीस, और यहाँ पे चार और यहाँ पे हो जाएगा पाँच, तो यानी कि नौ नौ अपन बीस हो जाएगा। लेकिन हम लोग को ओनली सी का मान ज्ञात करना है, तो देखिए वन अपन सी का मान दिया गया है नौ अपन बीस, तो जब ये अगर सी ऊपर जाएगा तो ये भी तो बीस ऊपर जाएगा, यानी कि सी बराबर होता है बीस अपन नौ माइक्रोफराड, बीस अपन नौ माइक्रोफराड। तो जो देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो ये ऑप्शन नंबर सी में ही दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्तों सी के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि चुंबक की ज्यामितीय लंबाई एल जी और चुंबक की लंबाई, चुंबकीय लंबाई एल एम में संबंध क्या होता है। तो चुंबक की ज्यामितीय लंबाई एल जी और चुंबकीय लंबाई एल एम में संबंध क्या होता है, तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह एल एम बराबर होता है पाँच पॉइंट सिक्स एल जी, यानी कि ऑप्शन जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि पानी तथा कांच का अपवर्तनांक तीन तीन अनुपात दो एवं चार अनुपात तीन है तो कांच कांच से पानी में जाते हुए एक प्रकाश की किरण के लिए क्रांति कोण क्या होगा? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा साइन इनवर्स आठ अपॉन नौ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो भी दोस्तों डी के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि in Young's double slit experiment if the wavelength of light is doubled then fringe width will be. तो यहाँ पे यंग के द्विछिद्री प्रयोग में यदि यदि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य दुगुना कर दिया जाए तो फ्रिंज की चौड़ाई क्या होगी? तो देखिए दोस्तों, जब प्रकाश का तरंग दैर्ध्य अगर दुगुना कर देते हैं तो फ्रिंग फ्रिंज की जो चौड़ाई होती है, चौड़ाई यहाँ पे जो होती है वह दुगुनी हो जाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी के साथ जब जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और जो भी दोस्त नए जुड़े होंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करने का प्रयास कीजिए, या आप इस वीडियो आप जो है अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताने का प्रयास कीजिए, क्योंकि यहाँ पे अब जो है धाकड़ तैयारी करवाई जा रही है दोस्तों, तो आप जो है अधिक से अधिक अपने दोस्तों को बताने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक उत्तल लेंस से 24 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु का तीन गुना आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? तो लेंस की जो फोकस दूरी हो जाएगी यहाँ पे वह 36 सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि the necessary condition of resonance in LCR circuit is. तो यहाँ पे श्रेणी श्रेणीबद्ध एलसीआर परिपथ में अनुनाद होने के लिए आवश्यक जो शर्त होता है क्या होता है आवश्यक शर्त? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर एक साथ चलेगा, यानी ओमेगा एल बराबर होता है वन अपॉन ओमेगा सी, यानी कि एक के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों कि एक परिपथ के प्रतिवर्ती धारा का व्यंजक आई बराबर पचास कॉस सौ पाई टी है तो प्रतिवर्ती धारा का आवृत्ति क्या होगी, यानी कि तो ओमेगा बराबर क्या होता है two pi F, two pi F होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे हो जाएगा सौ पाई, सौ पाई तो हो जाएगा, और यहाँ पे है टू पाई एफ, तो टू पाई एफ यानी कि पचास दूनी सौ यानी कि पचास हो जाएगा पचास, और ये बराबर क्या है, आवृत्ति बराबर क्या होता है पचास। तो देखिए दोस्तों अगर ऑप्शन में अगर पचास रहेगा तो पचास को ही सही मार, मारेंगे, क्योंकि यहाँ पे आवृत्ति का मात्रा क्या होता है हर्ट्ज, तो यहाँ पे पचास हर्ट्ज के साथ जाएगा। जो भी दोस्त पचास हर्ट्ज के साथ गए हैं उनका राइट आंसर होगा option number B, B is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ ये प्रश्न देखिए, ये प्रश्न तो जो है हर साल ही पूछ लिया जाता है हमारे बोर्ड एग्जाम में कि ब्यूस्टर का नियम होता है।
तो ब्यूस्टर का नियम इनमें चार ऑप्शन आपको दिया गया है, चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है वह सही आंसर हो जाएगा। तो ब्यूस्टर का जो नियम यहाँ पे जो भी दोस्त अट्ठाईस का म्यू बराबर टेन I P बता रहे हैं, यानी कि सी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि बीटा क्षय उत्पन्न करता है, बीटा डीके प्रोड्यूस। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है, समभारिक, समस्थानिक, आइसोटोन्स या इनमें से सभी। तो बीटा क्षय जो उत्पन्न करता है, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के साथ गए गए हैं यानी कि आइसोबार्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि which of the following has the shortest wavelength, यानी कि निम्नलिखित में से किसका विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, एक्स किरण, रेडियो तरंगे, गामा किरणें या टेलीविजन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो ये होता है गामा किरण की, इसका जो तरंग दैर्ध्य होता है लेमडा वो कम होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और बात करें गा, लेम, गामा किरण की बात करें तो इसकी जो भेदन क्षमता है होती है वो सबसे अधिक भेदन क्षमता इसकी ही होती है और यह 20 मीटर प्लेट को भी ये भेद सकती है बिल्कुल ही आसानी से। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि the relation between de Broglie wavelength lambda and momentum. तो यहाँ पे डी ब्रोगली लेमडा तरंग दैर्ध्य एवं संवेग पी के बीच क्या संबंध होता है, तो यहाँ पे इस पर, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो लेमडा बराबर होता है H upon P, H upon P होता है। तो देखेंगे किस ऑप्शन में है लेमडा बराबर एच अपन पी, तो ये तो ऑप्शन नंबर बी में ही दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि core of transformer is made of, यानी कि ट्रांसफार्मर का कोर बनता है नरम लोहा से, कठोर लोहा से, तांबा से या जस्ता से। तो यहाँ पे इस प्रश्न का क्या आंसर होना चाहिए दोस्तों कि ट्रांसफार्मर का कोर जो बनता है वह किससे बनता है। तो यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं कि सॉफ्ट आयरन, उनका राइट आंसर होगा नरम लोहा। नरम लोहा is the right answer for this question. चलिए यहाँ पे तैंतीस नंबर प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि निम्नलिखित में कौन विद्युतीय विद्युतीय क्षेत्र से त्वरित नहीं होता है। देखिए which of the following is not accelerated by electric field, proton, neutron, alpha कण या इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि कौन जो है विद्युतीय क्षेत्र में त्वरित नहीं होता है। तो यहाँ पे तैंतीस नंबर प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहा है कि न्यूट्रॉन, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और इनमें से कौन जो है वह आवेश रहित है, तो आवेश रहित इनमें से कौन सा है जो कि आवेश रहित है।
और यहाँ पे प्रश्न है कि दो परमाणुओं की परमाणु संख्या का अनुपात एक अनुपात सत्ताईस है, का नाभिकीय त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पे परमाणु संख्याओं का अगर अनुपात अगर एक अनुपात सत्ताईस है तो इसकी त्रिज्याओं का जो अनुपात होता है वह होता है एक अनुपात तीन, क्योंकि इसका क्यू कर दिया जाता है परमाणु संख्या में। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि भूतरंगों के लिए आवृत्ति होनी चाहिए, frequency range of ground wave should be. तो यहाँ पे भूतरंगों के लिए आवृत्ति क्या होनी चाहिए दोस्तों, या यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है, चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है वह सही आंसर हो जाएगा। तो पैंतीस नंबर प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. एक क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है कि टीवी प्रसारण के लिए उसकी आवृत्ति कितनी होनी चाहिए, तो जल्दी से कमेंट बता दीजिए कि टीवी प्रसारण के लिए क्या होती है। तो यहाँ पे इस भूत रंगों की आवृत्ति के लिए होते हैं ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे छत्तीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि work done in deflection an electric dipole through an angle theta parallel the electric field vector E in uniform electric field vector E is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि एक समान विद्युतीय क्षेत्र ई में एक विद्युतीय द्विध्रुव ई की दिशा से थीटा विक्षेपण में किया गया कार्य होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो जो भी दोस्त ए के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर होगा ओमेगा बराबर होता है P E into one minus cos theta. इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि एन टाइप के अर्धचालक के मुख्य धारावाहक क्या होता है, यानी कि the majority current carrier in N type semiconductor is. तो यहाँ पे होल यानी कि छिद्र, अल्फा कण, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन। तो एन टाइप के अर्धचालक में मुख्य धारावाहक यहाँ पे पूछा गया है, तो मुख्य धारावाहक के रूप में क्या होगा, तो यहाँ पे जो भी दोस्त इलेक्ट्रॉन को बता रहे हैं उनका राइट आंसर होगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है, इस, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि निम्नलिखित में से किसकी भेदन क्षमता महत्तम होती है। तो बहुत ही पहले हम लोग इस प्रश्न के बारे में डिस्कस किए थे कि किसकी भेदन क्षमता निम्न अधिक होती है, which of the following has maximum penetrating power. तो यहाँ पे गामा किरणें के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका राइट आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे उनचास नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि तत्व दो सौ दो चौरासी एक्स का नाभिक का नाभिक पहले अल्फा कण और बीटा कण उत्सर्जित करता है, तो परिणामी नाभिक की परमाणु संख्या कितनी होती है। तो परमाणु संख्या का इसमें से घटा लेंगे तो यहाँ पे उनचास नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह तिरासी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
और यहाँ पे प्रश्न है कि भूतरंग दृष्टिकारी में यदि निवेश आवृत्ति 50 हर्ट्ज है तो यहाँ पे निर्गम आवृत्ति कितनी होगी। यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि पूर्ण तरंग दृष्टिकारी में निवेश आवृत्ति 50 हर्ट्ज है तो निर्गम आवृत्ति तो इसके दुगुना हो जाता है, यानी कि देखिए यहाँ पे कुछ नहीं कहा गया तो पूर्ण है तो दुगुना कर देंगे, यानी कि ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का राइट आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर अगर वही दोस्तों कहा था जो सी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, अगर वहीं अगर आधा कहा था तो वह उतना ही हो जाता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी परिपथ का प्रतिरोध 12 ओम तथा प्रतिबाधा 15 ओम है तो परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होगा। तो जब भी अगर शक्ति गुणांक की बात किया जाए तो ये होता है जीरो दशमलव आठ, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे है कि in transmission of light waves the angle between plane oscillation and plane of polarization, तो यहाँ पे बताना है कि प्रकाश तरंगों के संचरण में दोलन तल की दिशा तथा ध्रुवण तल के बीच का कोण क्या होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पे 90 डिग्री होता है, याद रखिएगा। जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म।